नमस्कार दोस्तों, S N electrical academy के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, UPPCL tg2 की प्रिपरेशन करने वाले स्टूडेंट के लिए हमने स्पेशल न्यूमेरिकल क्वेश्चनों की सीरीज को चला रखा है। ये हमारा पार्ट नंबर 20 है। इससे के पहले के पार्ट को यदि आप नहीं देख पाए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल रखा है, वहां से कंप्लीट बात कर सकते हैं। साथ ही साथ वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। जो भी स्टूडेंट चैनल पे पहली बार होंगे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लेंगे। आप सब फर्स्ट नंबर क्वेश्चन को स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। फर्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है प्यारे साथियों, यह है कि एक 6 पोल अल्टरनेटर का पूर्ण चक्र द्वारा किए गए विद्युतीय अंश कितना होगा। मतलब है कि पोल की संख्या यदि 6 है और अल्टरनेटर एक पूर्ण चक्कर करता है तो टोटल ELECTRICAL डिग्री कितना होगा। फार्मूला जो होता है mechanical theta equal to 2 electrical theta upon pole होता है। अब यहाँ पे ELECTRICAL डिग्री पूछा गया है तो मैकेनिकल डिग्री होती कितनी है एक साइकिल में, तो 360 होता है। तो 360 इक्वल टू पोल की संख्या 2 into ELECTRICAL degree upon pole कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, दो तिहाई छः। अब यहाँ से 360 इंटू तीन छत्तीस अठारह आठ एक और तीतरी का नौ आए एक दस और एक ये जीरो, एक हजार अस्सी हो जाएगा। यानी ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर इस क्वेश्चन को यदि और आप शॉर्ट तरीका से करना चाहते हैं तो ऐसे भी कह सकते हैं कि ELECTRICAL degree equal to pole into 180 होता है। अब यहाँ से पोल कितना है तो कितना है, 6 है और इंटू एक सौ अस्सी, अठारह छः एक, एक सौ आठ और ये एक जीरो, तो भी 1080 आया। ऑप्शन नंबर सी। दोनों तरीके से आप इस क्वेश्चन को हल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है 2 नंबर, इसमें है कि 100 केवीए पाँच हजार बाई दो सौ पचास वोल्ट पचास हर्ट्ज सिंगल फेज ट्रांसफार्मर द्वितीयक में टर्न 200 है तो प्राथमिक में टर्न क्या होगा। इस ट्रांसफार्मर की जो केवीए रेटिंग दिया गया है 100 दिया गया है और वोल्टेज का जो रेशियो दिया गया है पाँच हजार बाई दो सौ पचास, यानी 5000 इसकी प्राइमरी में है और सेकेंडरी में 250 वोल्ट है।
50 हर्ट्ज फ्रिक्वेंसी दिया गया है और सेकेंडरी वाइंडिंग में जो टर्न है वो 200 है, तो प्राइमरी में टर्न आपसे पूछा जा रहा है। फार्मूला क्या बनेगा, तो V two upon V one equal to N two upon N one हो जाएगा। अब रेशियो देखिए वोल्टेज का दिया है तो जो ला बाद में देता है ना वो सेकेंडरी वोल्टेज होता है, तो सेकेंडरी वोल्टेज यहाँ क्या है 250 है, तो 250 रख देंगे। अपान प्राइमरी का कितना है तो 5000 है, तो 5000 रख देंगे। इक्वल टू सेकेंडरी की टर्न दिया है एन टू का मान 200 अपान एन वन पूछा गया है तो एन वन कर देंगे। अब देखिए ये जीरो से ये जीरो मारा जाएगा और 25 से 25 दूनी का 50 और एक जीरो 20 हो जाएगा। अब 20 में आप 200 से गुणा करेंगे तो दो चार हो जाएगा और ये दो जीरो और फिर इसमें का एक जीरो, 4000 टर्न होंगे प्राइमरी में। ऑप्शन नंबर देखिए ए में दिया गया है 4000 टर्न, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला जो थर्ड नंबर क्वेश्चन है कि एक ट्रांसफार्मर 100 के वी ए 50 हर्ट्ज और 10 किलो वोल्ट बाई 200 वोल्ट की पूर्ण भार धारा प्राइमरी की करंट कैलकुलेट कीजिए। इस ट्रांसफार्मर की जो रेटिंग है वो पाँच सौ, सॉरी, सौ के वी ए है। अब यहाँ पे वोल्टेज का रेशियो दिया गया है तो 10 किलो वोल्ट ये प्राइमरी की वोल्टेज है और बाई करके दिया है 200 वोल्ट तो ये सेकेंडरी की वोल्टेज है। तो कह रहा है कि पूर्ण भार पर प्राइमरी धारा कैलकुलेट कीजिए। तो देखिए यहाँ पर हम केवीए रेटिंग, अगर प्राइमरी की करंट पूछा है तो फिर क्या लेंगे, केवीए अपन प्राइमरी वाइंडिंग की वोल्टेज यानी वी वन ले लेंगे। अगर सेकेंडरी की करंट पूछा जाता तो आई टू इक्वल टू हम करते वही केवीए रेटिंग रहती अपन यहाँ पे सेकेंडरी की वोल्टेज ले लेते। चूंकि हमें I one पूछा है तो केवीए रेटिंग तो 100 केवीए होगा ही, लेकिन वोल्टेज का कौन सा रेशियो लेंगे, वी वन वाला यानी ये पहले वाला 10 किलो वोल्ट वाला लेंगे। अब इसको मिटाते हैं, फिर से बताते हैं क्वेश्चन को। I one equal to K V A rating, देखिए 100 केवीए, किलो वोल्ट को वोल्ट में चेंज करेंगे तो 1000 कर देंगे तो इंटू एक हज़ार हो जाएगा। अपन यहाँ पे प्राइमरी की वोल्टेज देखिए दिया है 10 किलो वोल्ट को वोल्ट में चेंज करेंगे तो 1000 हो जाएगा। अब क्या होगा कि 1000 से 1000 मारा जाएगा, इस जीरो से जीरो मारा जाएगा, बचा क्या 10, यानी आई वन करंट का मान कितना हुआ 10 एम्पियर हुआ। Option number C correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है फोर नंबर, इसमें है कि एक 50 केवीए ट्रांसफार्मर 50 हर्ट्ज के लिए बनाया गया है, यदि इसे 40 हर्ट्ज से चलाया जाए तो फिर केवीए क्षमता क्या होगी। अब यहाँ पे क्वेश्चन बना है केवीए रेटिंग और फ्रीक्वेंसी के रिलेशन में। तो केवीए रेटिंग जो होती है ट्रांसफार्मर की वो समानुपाती होती है फ्रीक्वेंसी के। तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि अगर प्राइमरी मीडियम की अगर केवीए रेटिंग लेते हैं तो फिर प्राइमरी की फ्रीक्वेंसी भी हमें लेना पड़ेगा। दूसरे साइड की अगर केवीए रेटिंग अगर हम लेते हैं तो फिर दूसरे साइड की फ्रीक्वेंसी को हमको लेना पड़ेगा। तो हमारा फार्मूला तैयार हो गया K V A one upon K V A two equal to F one upon F two. अब इसी में पुट कर देना है मान को। देखिए प्राइमरी के वी ए वन दिया गया है, प्राइमरी फ्रीक्वेंसी दिया गया है, सेकेंडरी फ्रीक्वेंसी दिया है और सेकेंडरी के वी ए रेटिंग पूछा गया है। अब यहाँ पे इसी को पुट करना है तो ये हो जाएगा 50 K V A equal to primary की फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज अपान यहाँ पे सेकेंडरी की फ्रीक्वेंसी 40 हर्ट्ज हो जाएगी अपान सेकेंडरी के वी ए रेटिंग पूछा गया है। अब देखिए क्या करेंगे, 50 से 50 कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ के वी ए है और ये 40 क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो यहाँ कुछ नहीं है तो एक है, तो के वी ए ए टू हो जाएगा, माने K V A two equal to ये 40 इंटू के वी ए चालीस के वी ए हो जाएगा। यानी सेकेंडरी की के वी ए रेटिंग जो होगी वो कितना आएगी, 40 के वी ए आएगी और यही चीज ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है, इसलिए option number B correct answer हो जाएगा। फार्मूला याद जरूर आप रखिएगा, ऐसे प्रश्न बनते हैं। अगला जो क्वेश्चन है फाइव नंबर, इसमें है कि एक 200 के वी ए चौवालीस सौ वोल्ट बाई 500 वोल्ट ट्रांसफार्मर के प्राथमिक टर्न 880 वोल्ट है, 880 टर्न है, तो द्वितीयक में टर्न कितना होगा। सेकेंडरी वाइंडिंग में टर्न पूछा गया है। रेशियो टाइप में क्वेश्चन में पहले ही प्यारे साथियों मैं बता दिया हूं कि जब भी अगर रेशियो में वोल्टेज दे तो पहले जो आता है ये वी वन होता है और जो पीछे रहता है इसके वी टू होता है। तो ये वी वन हो जाएगा, ये वी टू हो जाएगा। यहाँ पे प्राइमरी का टर्न दिया गया है, सेकेंडरी का टर्न पूछा गया है, तो फिर फार्मूला क्या बनेगा, V two upon V one equal to N two upon N one. अब यहाँ पे वी टू देखिए दिया है 500 वोल्ट दिया गया है, तो 500 अपान वी वन का मान दिया है 4400, तो ये हो जाएगा इक्वल टू एन टू का मान हमसे पूछा गया है और एन वन का मान दिया गया है 880। अब देखिए क्या करेंगे कि ये दो जीरो से ये दो जीरो मारा जाएगा, चौवालीस दूनी का अट्ठासी, ये बीस हो जाएगा पूरा, आप बीस इंटू पाँच बीस पाँच सौ हो जाएगा, यानी एन टू का मान कितना आ गया सौ, यानी सेकेंडरी वाइंडिंग में टर्न की संख्या सौ होगी। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन।
अगला जो क्वेश्चन है सिक्स नंबर कि 20 वोल्ट मैक्सिमम से मैक्सिमम वैल्यू का आरएमएस वैल्यू बताइए। तो यहाँ पे पीक टू पीक वैल्यू दिया है, तो पीक पीक टू पीक के लिए होता है, पीक टू पीक के लिए होता है वोल्टेज दिया गया है 20 वोल्ट। तो यहाँ पे लिखेंगे कि टू पीक इक्वल टू 20 वोल्ट, तो एक पीक इक्वल टू सिर्फ पीक वैल्यू इक्वल टू 20 बटा दो, तो ये कितना हो जाएगा 10 वोल्ट होगा पीक वैल्यू। अब इसका आरएमएस वैल्यू हमको निकालना है, तो मैक्सिमम वैल्यू इसी को हम पीक वैल्यू कहते हैं, या मान कितना आ गया 20 वोल्ट आ गया। अब देखिए इसको मिटाते हैं। अब आरएमएस के टर्म में V R M S equal to V max upon root two होता है। अब क्या करेंगे कि इसी को आप भी दूसरे टर्म में भी लिख सकते हैं, तो यहाँ हम मान रखेंगे, भाग देंगे तो point seven zero seven V max भी लिख सकते हैं। तो अब देखिए point seven zero seven into V max का मान हमने क्या निकाला था, दस निकाला था। जब इसमें आप इंटू करेंगे तो एक अंक खिसक जाएगा दशमलव, यानी सेवन पॉइंट जीरो सेवन हो जाएगा। ये वोल्टेज का कौन सा मान हुआ, आरएमएस मान हुआ प्यारे साथियों। ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है सब seven point zero seven, option number A बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करेंगे आप सब प्यारे साथियों को ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। अगला जो क्वेश्चन है सेवन नंबर, इसमें है कि किसी धारा का शिखर मान, शिखर मान को ही हम पीक वैल्यू भी इंग्लिश में बोलते हैं, है फोर रूट टू है, तो आरएमएस मान क्या होगा। अब वोल्टेज के टर्म में आरएमएस मान इक्वल टू क्या होता है, V max by root two होता है। अब यहाँ पे शिखर मान जिसे हम पीक वैल्यू भी अंग्रेजी में कहते हैं, ये दिया गया है कितना, फोर रूट टू, तो वी मैक्स का तो मान मिल गया four root two upon root two, root two से रूट टू मारा जाएगा, बचा क्या फोर, यानी वोल्टेज का आरएमएस मान कितना आया, फोर वोल्ट आया। अब यह चीज ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है फोर, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसमें ध्यान दीजिएगा कि ये करंट का शिखर मान है, तो फिर करंट का ही ये आरएमएस मान होगा, तो फिर चार किस में आएगा, एम्पियर में आएगा, तो बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है एट नंबर की एक एसी परिपथ में विभवांतर का आरएमएस मान दो सौ रूट टू है, तो इसका शिखर मान बताइए। अब यहाँ पे आरएमएस वैल्यू दे दिया गया है दो सौ रूट टू, तो शिखर वैल्यू पूछ रहा है, पीक वैल्यू पूछ रहा है, तो फिर वही फार्मूला लगाएंगे V R M S equal to V max by root two. अब यही मैक्सिमम मान पूछा है, हिंदी में मैक्सिमम मान को हम शिखर वैल्यू भी कहते हैं। अब यहाँ वी आर एम एस दिया गया है प्यारे साथियों, कितना, 200 root two equal to V max by root two हो जाएगा। अब यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो रूट टू में रूट टू से गुणा होगा तो सिर्फ टू हो जाएगा और इंटू दो सौ तो कितना हो जाएगा, चार सौ। यानी वी मैक्स का मान क्या हुआ, चार सौ वोल्ट आया। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है प्यारे साथियों बेहतरीन क्वेश्चन है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और साथ ही साथ अपने दोस्तों में भी आप सब जरूर शेयर कीजिए। नाइन नंबर जो क्वेश्चन है कि चार सौ, सॉरी, बीस ओम के चालकत्व का मान क्या होगा। बीस ओम रेजिस्टेंस का मान दिया गया है, यानी आर का मान जो है वह पच्चीस ओम दिया गया है, पच्चीस ओम, सॉरी पच्चीस ओम। अब इसमें G का मान पूछा है तो G का मान निकालेंगे तो रिलेशन क्या होता है, G equal to one by R होता है, तो वन बाई आर यानी वन बाई पच्चीस हो जाएगा। अब भाग तो वन में नहीं जाएगा तो पॉइंट लगाएंगे तो एक जीरो बढ़ेगा, फिर भी नहीं जाएगा तो एक जीरो बढ़ाएंगे तो ये जीरो हो जाएगा। अब चला जाएगा पच्चीस चौका सौ, ये इतना हो जाएगा, पॉइंट जीरो फोर हुआ। तो पॉइंट जी जीरो फोर जो हुआ, चालकता का मात्रक क्या होता है, सीमेन होता है, तो एस हो जाएगा, मतलब पॉइंट जीरो फोर सीमेन होगा। चूंकि आप आंसर देखेंगे तो मिली सीमेन में दिया है, तब इसको मिली सीमेन में चेंज करने के लिए अब क्या करेंगे कि इसमें एक हज़ार से हम गुणा कर देंगे, तो पॉइंट जीरो फोर इंटू एक हज़ार, तो एक हज़ार से गुणा करेंगे तो दो अंक खिसका खिसक जाएगा, यानी दो इसमें से दस जीरो कट जाएंगे। तो अब क्या हो जाएगा, फोर इंटू दस कितना हो जाएगा, चालीस मिली सीमेंस होगा आंसर। ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है चालीस मिली सीमेंस, ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है बेहतरीन क्वेश्चन है प्यारे साथियों, एक सौ बीस हर्ट्ज आवृत्ति पर तीन हेनरी प्रेरकत्व का प्रतिघात क्या होगा। फ्रीक्वेंसी दिया गया है एक सौ बीस हर्ट्ज और एल का जो मान है वो तीन हेनरी दिया गया है। प्रेरक का प्रतिघात ज्ञात कीजिए, यानी इंडक्टिव रिएक्टेंस एक्सल का मान आपको कैलकुलेट करना है। XL equal to two pi F L हो जाएगा और टू इंटू पाई का मान तीन दशमलव एक चार इंटू फ्रिक्वेंसी यहाँ पे एक सौ बीस दिया गया है इंटू एल का मान दो दिया गया है। इस पूरे में जब आप इंटू करेंगे प्यारे साथियों तो बाईस दशमलव छः आएगा। चूंकि एक्सल को हम इंडक्टिव रिएक्टेंस कहते हैं तो इसका मात्रक भी ओम होता है, तो बाईस दशमलव छः ओम बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो प्यारे साथियों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में प्लीज़ आप सब शेयर ज़रूर कीजिए। साथ ही साथ जो भी स्टूडेंट चैनल पे पहली बार होंगे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लेंगे ताकि चैनल पर जो भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। ये आपसे मेरा रिक्वेस्ट रहेगा कि आप सब ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़ वीडियो को शेयर करें। क्यों? क्योंकि पिछले विगत वर्षों के न्यूमेरिकलों को हम यहाँ पे डिस्कशन निरंतर करते जा रहे हैं, तो आप सब ज़रूर वीडियो को शेयर कीजिए और जो भी स्टूडेंट का न्यूमेरिकल पोर्शन वीक है, कमज़ोर है, वो चैनल से अधिक से अधिक जुड़े। एग्जाम होने तक आपको ज़रूर आपका ये पोर्शन अच्छा हो जाएगा। तो चलिए इस वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching this video.